बिहार से आया लाइव वाइरल विडियो देखकर आपके भी होश उड़ जाएंगे बिहार की डबल इंजिन सरकार में कैसे एक आम आदमी का जीना मुश्किल हो रहा है कैसे कदम कदम पर रिश्वत ने आम आदमी का जीना मुहाल कर दिया है ये विडियो इस बात की तस्दीक करता है आपको बता दे बिहार में बीते 20 अगस्त से जमीन सर्वे का काम जारी है इस सर्वे के दौरान चकबंधी कार्याले के कर्मचारियों ने लोगों की नाक में दम किया हुआ है एक के बाद एक घूस लेने के कई मामले सामने आ रहे हैं अब इस विडियो को देखिए ये मामला सासाराम जिले से है चकबंधी कार्याले का ये कर्मी जमीन के कागजात के लिए लोगों से पैसे लेते हुए साफ दिखाई पड़ रहा है विडियो में जिला चकबंधी कार्याले में कर्मी नंद किशोर लोगों से कागस के काम के बतले रुपे ले रहा है तेजी से वाइरल हो रहा ये विडियो चकबंधी कार्याले का है आप भी देखिए पूरा विडियो करेंगे करेंगे बारा घंटा गाएंगे जाल बजाएंगे जाल बजाएंगे के करेंगे जाल बजाएंगे के विडियोर्ट भी कि ईसरा प्णुप में करेंगे जट रस्मी केनी धकल एच्व बैसित मेंगे कारना एक भी जाएंगे यालम अदे लुदा याल्या का आपक सट्री हम लिए दो दो करिया। को भीनी हम है इंड़ दो को जिस रवक से हमेड़ है नहीं निकाल दो करहा है। जिले हो आप गले को चाहिए पर दो निकाल दो करा दो मैं बने दो को दो है कि अंड़ी को लोगों का कहना है कि जब से जमीन का सर्वे का काम शुरू हुआ उसके बाद भूमी संबंधी सभी विभागों में ये खेल चल रहा है इससे पहले भी रोहतास जिले के दिनारा में भी चकपंधी कारियाले में कारिरत एक कर्मी का रुपए लेते विडियो वाइरल हुआ था डबल इंजन सरकार जहां इमानदारी का ढोल पीटती है और विकास की बात करती है वही इस तरहा के विडियो उसकी असलियत खोल जाते हैं और एहसास दिलाते हैं कि बिहार को इस जंजट से मुक्ती दिलाने के लिए देजस्वी का आना जरूरी है